Welcome to WEP Academy. मैं हूं आपकी ट्यूटर मारिया। आज मैं आपको MS Excel 2021 में डिफरेंट टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में पढ़ाने जा रही हूं, जिनका यूज़ करके आप अपने काम को बहुत आसान कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। लेक्चर शुरू करने से पहले बस इतना कहूँगी, अगर मेरे इस लेक्चर से आप कुछ न्यू सीख पाएँ तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मैंने कुछ डाटा कंपोज किया है और ये डाटा हमारे पास यहाँ पर वर्टिकली मौजूद है। अब मैं चाहती हूँ यहाँ पर रहते हुए यही डाटा मेरा यहाँ पर हॉरिजॉन्टली कन्वर्ट होना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसके लिए हम ट्रांसपोज कमांड का यूज़ करते हैं, Transpose Function का यूज़ करते हैं। आपने यहाँ पर रहते हुए इस तरह इस कंप्लीट डाटा को सिलेक्ट करना है। करने के बाद आप होम टैब पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर रहते हुए इसकी यहाँ पर एक कॉपी क्रिएट करते हैं इस तरह से। करने के बाद आपने उस एरिया पे, उस जगह पे, उस सेल पे क्लिक करना है जहाँ पर आप चाहते हैं कि आपका डाटा हॉरिजॉन्टली कन्वर्ट हो जाए। करने के बाद आप होम टैब पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर पेस्ट के ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर रहते हुए आपने पेस्ट स्पेशल पे क्लिक करना है तो आपके पास ये पेस्ट स्पेशल का डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। यहाँ पर रहते हुए आपने ट्रांसपोज कमांड पे क्लिक करना है और जैसे ही आप ओके करेंगे तो आपके पास ये डाटा हॉरिजॉन्टली कन्वर्ट हो जाएगा। देखते हैं जैसे आप ओके करते हैं तो देखें आपके पास यहाँ पर रहते हुए कंप्लीट का कंप्लीट डाटा आपका हॉरिजॉन्टली कन्वर्ट हो गया विद इन फ्यू सेकेंड। इस तरह से आप Transpose Function का यूज़ करके अपने काम को आसान कर सकते हैं। डिस्कस करते हैं नेक्स्ट Function के बारे में। जैसे कि मैं शीट टू पे जाती हूँ और यहाँ पर रहते हुए हमारे पास रिमूव डुप्लीकेशन का टाइटल ऐड है कि यहाँ पर रहते हुए हम चाहते हैं कि मल्टीपल स्टूडेंट्स का डाटा इंटर है और यहाँ से जो डाटा हमारा डुप्लीकेट हो रहा है, बार बार रिपीट हुआ है, वो रिमूव हो जाए। तो इसके लिए आपने क्या करना है, यहाँ पर रहते हुए आपने इस तरह से कंप्लीट डाटा को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। करने के बाद आपने डाटा टैब पे क्लिक करना है। करने के बाद आप यहाँ पर रिमूव डुप्लीकेट्स पे क्लिक करेंगे तो आपके पास ये बॉक्स ओपन होगा। यहाँ पर रहते हुए देखें कि आपके पास नेम का कॉलम भी शो हो रहा है और फ़ी का भी, कि आपके पास स्टूडेंट का नेम भी रिपीट हो और फ़ी भी रिपीट हो रही है तो वो रिमूव हो जानी चाहिए। इसके लिए जैसे ही आप यहाँ पर ओके करेंगे तो आपके पास ये देखें कि यहाँ शो हो रहा है कि आपके पास यहाँ पर थ्री डुप्लीकेशन वैल्यूज़ थी जो कि सिक्स यूनिक वैल्यूज़ थी। तो आप जैसे ही ओके करते हैं तो देखें आपके पास यहाँ डुप्लीकेट होने वाली वैल्यूज़ और नेम्स रिमूव हो चुके हैं। तो इस तरह से आप मल्टीपल डाटा में रहते हुए इजीली एक सिंपल सी कमांड के ज़रिए आप मल्टीपल डाटा में से डुप्लीकेट डाटा को इजीली रिमूव कर सकते हैं। अब डिस्कस करते हैं नेक्स्ट की के बारे में। जैसे कि हम नेक्स्ट शीट पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर मैंने टाइटल ऐड किया है how to create duplicate sheet. क्या आप MS Excel में रहते हुए Duplicate Sheet क्रिएट करना चाहते हैं? आप चाहते हैं कि यहाँ पर रहते हुए जो काम आप एक शीट पे करें दूसरी शीट पे ऑटोमेटिक ही वो आपका काम होना चाहिए। तो इसके लिए आपने क्या करना है, जैसे कि यहाँ पर रहते हुए मैं शीट क्रिएट कर रही हूँ फोर एंड फाइव।
यहाँ पर हमारे पास फोर एंड फाइव टू शीट्स हैं, तो हम दोनों पे चाहते हैं कि किसी एक पे हम काम करें तो दूसरी पे ऑटोमेटिक ही डाटा इंसर्ट होना चाहिए। तो इसके लिए आपने क्या करना है, आपने शीट वन पे क्लिक करना है, करने के बाद कंट्रोल प्रेस करना है और नेक्स्ट शीट पे क्लिक करना है, जिन दो शीट्स पे आप चाहते हैं कि आपका डाटा इंसर्ट होना चाहिए। तो यहाँ पर रहते हुए हम इसका थोड़ा सा जूम इंक्रीज़ करते हैं। करने के बाद यहाँ पर जैसे कि मैं यहाँ पर टाइप करती हूँ नेम, फिर हम टैब यूज़ करते हैं, यहाँ पर हम ऐड करते हैं मार्क्स, फिर टैब यूज़ करते हैं, यहाँ पर हम टोटल ऐड करते हैं। तो इस तरह से हमने ये कुछ डाटा टाइप किया और यहाँ पर रहते हुए हम नेम टाइप कर लेते हैं अली, और उसके बाद हम यहाँ पे मार्क्स ऐड कर लेते हैं और हम यहाँ पर टोटल मार्क्स ऐड करते हैं। करने के बाद ये देखें कि आपने एक शीट पे डाटा टाइप किया और हम यहाँ पर फोर शीट पे क्लिक करते हैं तो हमारे पास ये फोर शीट पे डाटा मौजूद है। अब हम फाइव शीट पे क्लिक करते हैं तो देखें कि आपका डुप्लीकेट डाटा इजीली यहाँ पर भी मौजूद है। इस तरह से आप कंट्रोल के साथ शीट को सिलेक्ट करके डुप्लीकेट शीट्स क्रिएट कर सकते हैं और एक ही शीट पे रहते हुए डाटा टाइप करेंगे तो वो आपका डाटा मल्टीपल शीट्स पे भी इंसर्ट हो सकता है। तो ये था मेरा आज का लेक्चर जिसमें मैंने आपको पढ़ाया कि MS EXCEL में रहते हुए different magical tips and tricks को यूज़ करके आप अपने काम को आसान किस तरह से कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय।